नमस्कार, मैं सुशीला रावत संवाद तीन सौ पैंसठ के माध्यम से अपने देशवासियों से ये कहना चाहती हूँ कि वह संकट की इस घड़ी में हमारे समाज सेवी संस्थाएं, हमारे स्वास्थ्य कर्मचारी, हमारे पुलिस कर्मचारी, हमारे सफाई कर्मचारी और एन जी ओ, उन सबका धन्यवाद करना नहीं भूलना चाहिए, जो कि संकट की इस घड़ी में जी जान से इस काम पर लगे हुए हैं। इसके साथ साथ हमें अफवाहों पे भी ध्यान नहीं देना चाहिए और ये ध्यान रखना चाहिए कि अगर कोई अफवाह फैलाता है तो उसे हमें रोकना चाहिए। आइए हम सब मिलकर इस कोरोना वायरस का मुकाबला करें। इसके साथ ही लॉकडाउन में फंसे उन सभी लोगों का भी मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ जो कि इन विषम परिस्थितियों में भी लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं। और आप सभी को यह निवेदन करती हूँ कि लॉकडाउन की इस परिस्थिति में सरकार द्वारा बनाए हुए नियमों का आप पालन करें। आप लोगों से बातें करते करते दो लाइनें यूं ही दिमाग में कौंध गई हैं, जिन्हें मैं आप लोगों के समक्ष शेयर कर रही हूँ। बस यूं ही, मानव रचित इस चक्रव्यूह में कोरोना ना बच पाएगा, ईश्वर की सृष्टि का मानव कोरोना को मार भगाएगा। बस इसी संदेश के साथ शुभकामनाएं। सुखी रहिए, घर पर रहिए और कोरोना को हराइए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं कुसुम चौहान संवाद तीन सौ पैंसठ के माध्यम से आप सभी देशवासियों से कहना चाहती हूँ कि कोरोना महामारी के संकट की इस घड़ी में हमें अपने स्वास्थ्य कर्मचारियों, पुलिस कर्मियों, सफाई कर्मचारियों, एन जी ओ और समाज सेवियों का शुक्रिया अदा करना नहीं भूलना चाहिए, जो इस मुश्किल दौर में भी लोगों की मदद के लिए जी जान से काम कर रहे हैं। इसके साथ ही लॉकडाउन के कारण जगह-जगह पर फंसे लोगों को भी मैं सलाम करना चाहती हूँ, जो विषम परिस्थितियों में रहते हुए भी लॉकडाउन के नियमों का पूरा पालन कर रहे हैं। साथ ही इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि आप और हम सबको अफवाहों से बचकर रहना है और किसी भी अफवाह और गलत जानकारी को फैलने से रोकना है। तो आइए हम सब मिलकर इस वायरस से डटकर मुकाबला करें और इसे हराकर आगे बढ़ें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।